नमस्कार, स्वागत है आपका स्टार्ट इन्वेस्टमेंट में। दोस्तों, आजकल शेयर मार्केट जो है बहुत ज़्यादा वोलेटाइल बना हुआ है और आप लोगों ने देखा कि आज के दिन शेयर मार्केट में बहुत ही ज़बरदस्त गिरावट आई है। ऑलमोस्ट मार्केट क्रैश की सिचुएशन यहाँ पे है। मैं ऐसी सिचुएशन को एज ए अपॉर्चुनिटी हमेशा लेता हूँ। तो आज की डेट में मैं आप लोगों को ऐसे ही शेयर्स बताने वाला हूँ जो कि मार्केट क्रैश में आप लोगों को ज़रूर बाय करने चाहिए। एक दिन आप लोग इन शेयर्स की बदौलत करोड़पति बन जाएंगे। मात्र पच्चीस हज़ार रुपये से यहाँ पे शुरुआत कर सकते हैं आप लोग। और 27 October का जो दिन है बहुत बड़ा यहाँ पे होने वाला है। सबसे पहले तो आप लोगों को ये बता देना चाहूँगा कि आप लोगों ने देखा पिछले एक हफ्ते से, मतलब पिछले एक हफ्ते कहने का मतलब ये है कि सेवन ट्रेडिंग डेज में आप लोगों ने देखा होगा सेवन टू एट मार्केट नई ऊंचाइयों को छू रहा था। और आज और कल, कल तो ऑलमोस्ट मार्केट फ्लैट चल रहा था और हल्का सा नेगेटिव में क्लोज हुआ था। लेकिन आज के दिन मार्केट में चाहे सेंसेक्स हो चाहे निफ्टी हो, अच्छी खासी गिरावट देखने के लिए मिली है और यही गिरावट आप लोगों को एज ए बाइंग अपॉर्चुनिटी जरूर देखना चाहिए। साथ ही साथ इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं कि IRCTC के शेयर में आप लोगों को क्या करना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। सबसे जो पहली कंपनी है जो कि मैं आप लोगों को रिकमेंड करूंगा और आप लोगों को एटलीस्ट वॉच लिस्ट में तो ऐड कर ही लेना चाहिए ऐसे Stocks को। एक साल के दौरान कंपनी ने 260% के रिटर्न्स दिए हैं और तीन सालों में 919% के। कंपनी का रेवेन्यू आप लोग देखेंगे तो हर साल इंक्रीज हो रहा है और यहाँ पे लिख देना चाहता हूँ केमिकल सेक्टर की ये कंपनी है। 2020 में चार हज़ार दो सौ उनतीस करोड़ रुपए का यहाँ पे रेवेन्यू जनरेट हुआ, 2021 में चार हज़ार तीन सौ उनसठ करोड़ रुपए का। और कंपनी का revenue over the long run हमेशा इंक्रीज हुआ है। नेट प्रॉफिट देखेंगे यहाँ पे अगर कंपनी का, तो कंपनी का नेट प्रॉफिट 2020 में 611 करोड़ रुपए का और 2021 में 775 करोड़ रुपए का, यानी कि कंपनी जो है बहुत अच्छा परफॉर्म कर रही है। शेयर होल्डिंग पैटर्न देख लेते हैं। शेयर होल्डिंग पैटर्न प्रमोटर के पास 45% की शेयर होल्डिंग, एफआईआई के पास लगभग 11%, डीआईआई 11% और पब्लिक के पास 32% की शेयर होल्डिंग है। तो इस कंपनी का जो, अ, शेयर होल्डिंग पैटर्न है वो भी अट्रैक्टिव है। जी हाँ दोस्तों, केमिकल सेक्टर की इस कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन चौंतीस हज़ार आठ सौ उनपचास करोड़ रुपए का है। तो सोचिए जिस दिन ये कंपनी एक लाख, अ, करोड़ रुपए के मार्केट कैपिटलाइजेशन वाली कंपनी बनेगी, उस दिन आप लोगों के पैसों को ये कंपनी कितना मल्टीपल टाइम्स कर देगी। जी हाँ दोस्तों, और डेट कंपनी के अंदर जीरो है, यानी कि डेट बराबर जीरो वाली ये कंपनी है। प्रमोटर की होल्डिंग भी अच्छी खासी है। कंपनी का आर ओ सी देखेंगे और आर ओ ई देखेंगे तो ये भी काफ़ी अट्रैक्टिव है। कंपनी का नाम है दीपक नाइट्राइट लिमिटेड। कंपनी का नाम और कंपनी का काम मुझे लगता है कि शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करने वाले हर एक इंसान को पता है। तो अब क्या करना चाहिए इस स्टॉक के अंदर? आज इस स्टॉक के अंदर अच्छी खासी गिरावट हुई है। ये कंपनी जो है केमिकल इंटरमीडिएट्स बनाती है कौन-कौन सी इंडस्ट्रीज़ के लिए? Explosive industries, paint, cosmetic, polymers, optical brighteners and others. सोच लीजिए आप लोगों को, चाहे वो ऑर्गेनिक हो, इनऑर्गेनिक हो, फाइन हो, स्पेशलिटी केमिकल हो, सारे के सारे जो हैं इस कंपनी के बिजनेस हैं केमिकल सेक्टर के अंदर। और इस कंपनी ने दिखाया है कि ये एक मल्टीबैगर, अ, रिटर्न्स जनरेट करने वाला स्टॉक है दीपक नाइट्राइट लिमिटेड। आज की डेट में लगभग 12% का डाउनफॉल यहाँ पे देखने के लिए मिला है। और इतनी अच्छी गिरावट में बाई ऑन डिप्स का अगर मेथड आप लोगों ने नहीं अपनाया तो मैं कहूँगा आप एक शेयर मार्केट में लूज़र बनेंगे। हो सकता है कि कल को फर्दर ये स्टॉक और गिरे, वहाँ पे और ज़्यादा SHARE BUY किए जा सकते हैं। जब जब आप लोगों को ऐसे शेयर अपॉर्चुनिटी मिले बाय ऑन डिप्स की तो ज़रूर अपनाइएगा। ये तो रहा पहला शेयर दीपक नाइट्राइट लिमिटेड। अगर ओवर द लॉन्ग रन आप लोग देखें तो 14,403% के रिटर्न्स इस कंपनी ने जनरेट किए हैं। तो सोच लीजिए कि अपने शेयर होल्डर को इसने करोड़पति बना दिया है। और 25,000, मैंने कहा हर एक शेयर में आप पच्चीस पच्चीस हज़ार रुपये डालेंगे तो आप लोग एक दिन ज़रूर करोड़पति बन सकते हैं। चलिए नेक्स्ट कंपनी के बारे में आप लोगों को बताना चाहूँगा। इस कंपनी के एक साल के रिटर्न 39% और तीन साल में 282% के रिटर्न्स दिए हैं। रेवेन्यू की बात करें तो 2021 में 3030 करोड़ रुपए का रेवेन्यू कंपनी ने जनरेट किया। वहीं नेट प्रॉफिट की अगर मैं बात करूं तो नेट प्रॉफिट कंपनी का डिक्रीज हुआ है 2021 में और 83 करोड़ रुपीस का यहाँ पे नेट प्रॉफिट बन के आया है कंपनी का। इस कंपनी का अगर आप लोग शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे तो अगेन अट्रैक्टिव है। यहाँ पे प्रमोटर के पास 40 परसेंटेज, एफ आई आई ने हैवी इन्वेस्टमेंट यहाँ पे कर रखा है ऑलमोस्ट 29% का, डी आई आई 9% और पब्लिक के पास 22% की शेयर होल्डिंग है। इस कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन बहुत ही कम है, 11,000 करोड़ रुपए का। और ये वो कंपनियां हैं जो ग्रोथ स्टॉक में इनको कहूँगा और अपने ग्रोथ फेस में ये कंपनियां हैं। टेक्नोलॉजी से रिलेटेड ये कंपनी है। आप लोग देखेंगे इस कंपनी का फेस वैल्यू भी अभी 10 रुपये का है, तो फ्यूचर में SPLIT भी देखने के लिए मिल सकता है। आर ओ सी और आर ओ ई कंपनी के अच्छे खासे हैं और डेट, डेट जो है नामात्र का है। कंपनी का नाम है अम्बेर इंटरप्राइजेज इंडिया लिमिटेड। आज की डेट में इंडिया के अंदर रूम एयर कंडीशनर मार्केट में एक प्रोमिनेंट सॉल्यूशन प्रोवाइडर है अम्बेर इंटरप्राइजेज लिमिटेड। और ये ओ ई एम और ओ डी एम इंडस्ट्रीज़ को ये पूरे के पूरा ओ ई एम, अब आप लोगों को पता है जो ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर होते हैं ब्रांडेड, उनको ये पार्ट सप्लाई करता है और एसी मैन्युफैक्चर, अ, बना के देता है अम्बेर इंटरप्राइजेज इंडिया लिमिटेड। जी हाँ दोस्तों, इस कंपनी के रिटर्न्स के बारे में बात करूं उससे पहले आज देखेंगे तो 5% तक की लगभग यहाँ पे गिरावट देखने के लिए मिली है।
मैं कहूँगा इससे अच्छा बाय ऑन डिप्स का मेथड आप लोगों को अपनाने के लिए कहीं नहीं मिलेगा। 178% के रिटर्न्स ये कंपनी जो है पिछले <clears throat> सॉरी 2 से 3 सालों के अंदर बना के दे चुकी है। चलिए थर्ड स्टॉक बताना चाहूँगा, यहाँ पे एक साल के दौरान इस कंपनी ने 232% के रिटर्न्स दिए और ईयर टू डेट 208% के। अगर कंपनी का रेवेन्यू देखा जाए तो 2021 में बहुत ज़्यादा हिट रहा। वो क्यों? वो हुआ कोरोना की वजह से, क्योंकि इस शेयर का नाम है IRCTC। जी हाँ दोस्तों, IRCTC कंपनी का नाम है, Monopoly बिजनेस है, आप लोगों को पता ही है। नेट प्रॉफिट भी डिक्रीज हुआ 189 करोड़ रुपीस का 2021 में। लेकिन जब आप शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे तो मैक्सिमम शेयर्स यहाँ पे प्रमोटर के पास है, और प्रमोटर कौन है यहाँ पे? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 67%, FII ने भी अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट कर रखा 8% के करीब, 8.5% के करीब यहाँ पे DII ने, और पब्लिक के पास 16% के करीब की शेयर होल्डिंग है। अगेन IRCTC जैसा शेयर पिछले 10 दिनों से जो कि ज़बरदस्त तेजी दिखा रहा था, इस शेयर के अंदर पिछले दो ट्रेडिंग सेशन में लगभग 30% तक की गिरावट देखने के लिए मिली है। तो क्या आपको इससे अच्छे अपॉर्चुनिटी मिलेगी जब आप इस शेयर को पाँच हज़ार रुपये, जब आप इस शेयर को लगभग छः हज़ार रुपये पे ख़रीदने के लिए तैयार थे या पाँच हज़ार पे ख़रीदने के लिए तैयार थे, तो जब आज के दिन ये शेयर आपको चौवालीस सौ रुपये में मिल रहा है तो क्यों नहीं Buy करना चाहिए? हो सकता है कि फर्दर अगेन ये शेयर चौवालीस सौ से गिर के चार हज़ार रुपये पे भी आए तो वहाँ पे और ज़्यादा शेयर्स Buy करने चाहिए। कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन 70 करोड़ रुपए के आसपास का है और डेट कंपनी के अंदर जीरो है, तो जीरो डेट वाला ये पीएसयू स्टॉक है IRCTC। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको ऑनलाइन रेलवे की टिकट बुक करनी है इन्हीं के थ्रू जाना है। रेल नीर का इनका बिजनेस है, ये भी Monopoly बिजनेस है, तो दो इनके यहाँ पे Monopoly बिजनेस है और मैं तो कहूँगा एक मल्टी बैगर ये शेयर है जिसके अंदर आज की डेट में भी 19% तक की गिरावट देखने के लिए मिली। हैवी प्रॉफिट बुकिंग जो है IRCTC के शेयर के अंदर हो रही है। साथ ही साथ इसका मैं टेक्निकल चार्ट भी आप लोगों को दिखाऊंगा वीडियो के लास्ट में। और पिछले दो ट्रेडिंग सेशन में जैसे कि मैंने बताया अपना ऑल टाइम हाई टच करने के बाद इस कंपनी के अंदर अच्छी खासी गिरावट हुई है और अब अपॉर्चुनिटी है इस शेयर को Buy करने की Long term के लिए। जी हाँ दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं। तीसरा शेयर आप लोगों को बताना चाहूँगा। इस कंपनी ने एक साल में 62% और तीन साल में 43% के रिटर्न्स दिए हैं। बैंकिंग सेक्टर का ये शेयर है, HDFC बैंक या ICICI बैंक बिल्कुल भी आप लोग मत समझिएगा। इस कंपनी ने 2020 में तिरसठ हज़ार सात सौ पंद्रह करोड़ रुपए का रेवेन्यू जनरेट किया और 2021 में चौंसठ हज़ार छः सौ छियानवे करोड़ का। नेट प्रॉफिट के बारे में बात करें तो 2021 में सात हज़ार दो सौ बावन करोड़ रुपए का नेट प्रॉफिट हुआ। इस बैंक को शेयर होल्डिंग पैटर्न में देखेंगे तो 51% से ज़्यादा शेयर होल्डिंग किसके पास है? यहाँ पे एफआईआई के पास है। बैंकिंग सेक्टर का ये शेयर, आप लोग सोचिए कि इस बैंक का 50% से ज़्यादा हिस्सा किसके पास है? एफआईआई के पास। प्रमोटर के पास 11%, यहाँ पे देखेंगे डीआईआई 25% और पब्लिक के पास 11%। यहाँ पे देखेंगे इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन तो 2,46,815 करोड़ रुपए का इस बैंक का जो है मार्केट कैपिटलाइजेशन है और बैंक का प्रॉफिट ग्रोथ भी अच्छा खासा है। एक्सिस बैंक लिमिटेड, जी हाँ दोस्तों, third largest private sector bank है ये, after H D F C bank and after I C I C I bank. जी हाँ दोस्तों, तो आप लोगों को अगेन यहाँ पे भी मौका मिल रहा है। ओवर the long run देखेंगे तो एक्सिस बैंक ने जो है तेईस हज़ार छः सौ इक्यानवे प्रतिशत के रिटर्न्स अपने शेयर होल्डर के लिए बना के दिए हैं। मैं क्यों कह रहा था कि जो है 27 October का दिन बहुत खास होने वाला है, तो दीपक नाइट्राइट लिमिटेड के यहाँ पे रिजल्ट्स आने, आने वाले हैं। ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि आंकड़े केमिकल सेक्टर के थोड़ा सा ख़राब हो सकते हैं। तो अगर ये शेयर फर्दर गिरता है तो मैं तो कहूँगा फर्दर आप लोगों को Buy करना चाहिए। एक्सिस बैंक के रिजल्ट जो हैं 26 October को आने वाले हैं और ये टेक्निकल चार्ट आप लोग देखेंगे IRCTC का, तो इस शेयर ने यस्टरडे अपना ऑल टाइम हाई टच किया, उसके बाद रिकवरी ये कहूँगा मैं नीचे डाउनफॉल देखने के लिए मिला है। और आरएसआई देखिए आप, आरएसआई मैं कहूँगा कि एक सपोर्ट पे पहुंच चुकी है आरएसआई इस शेयर की। आप लोगों को इसको अब यहाँ से अगर Long term के लिए, Long term के लिए आप लोग Buy करना शुरू करते हैं तो यहाँ से ज़रूर Buy करना शुरू कर देना चाहिए IRCTC जैसे दिग्गज। तो यही चार Stocks थे जो कि आप लोगों को बताने थे। मल्टीबैगर Stocks हमेशा Buy कीजिए, पच्चीस पच्चीस हज़ार सभी जगह डालते हैं तो करोड़पति आप लोग आसानी से बन सकते हैं। एक चीज़ कहना चाहूँगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बगल में जो बेल का आइकन है उसे प्रेस कर दीजिएगा। इससे होगा क्या कि शेयर मार्केट के लेटेस्ट अपडेट आप लोगों तक पहुँचते रहेंगे और हम लोगों को भी इंकरेजमेंट मिलेगा और अच्छे अच्छे वीडियोज़ बनाने के लिए। साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन में जो है 5 लिंक दिए गए हैं, Zerodha, Angel Broking, aliceblue, साथ में UPSTOX और Profitmart का लिंक भी दिया गया है। लिंक पे क्लिक करें इनके और अकाउंट ओपन करें और एंजॉय करें सभी की सर्विसेज। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।